तो गाइस जंगल स्वागत है आप सभी का roblox के एक और नए मजेदार एपिसोड में। और आज हम खेलने वाले हैं बिग मैंशन tycoon, जहां पर आज हम अपने लिए एक आलीशान सा घर बनाने वाले हैं। और सिर्फ एक नहीं, काफी ज्यादा घर बनाने हैं। मतलब सिटी में घर बनाएंगे, बीच के पास घर बनाएंगे, जंगलों में घर बनाएंगे, बहुत सारे लग्जरी घर बनाएंगे, क्योंकि हमारे पास में काफी ज्यादा पैसा है। अभी अगर देखोगे, जब मैंने स्टार्ट किया तो भाई कंटिन्यू पैसा आया जा रहा था, तो मैं थोड़ा सा इंतजार करके अपने लिए ना तेरह हजार रुपए जमा कर लिया और यहाँ पर तीन सौ डॉलर और हो गए जमा। तो अब चौदह हजार अपने पास में टोटल अमाउंट हो चुका है और इतने पैसे में तो हम काफी ज्यादा अपग्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले ना यहाँ पर एक लैंड ले लेता हूँ, उसके बाद एक पाथ बना लेता हूँ और यहाँ पर सा एक ड्राइवे बना लेता हूँ ताकि रोड से ये कनेक्ट हो जाए। और उसके बाद में ना यहाँ पर हम ड्राइव वॉल बना लेंगे। ओके, ये शायद से ना रास्ता सीधा जाएगा अपने घर के अंदर। साठ साठ डॉलर में अपग्रेड हो रहा है। और क्या हमारे हर सेकंड की इनकम इंक्रीज हुई है या नहीं हुई है? अभी तो सात डॉलर की अपनी हर सेकंड की इनकम है, जो कि बहुत ज्यादा बढ़िया बात है। और ये तो एकदम बढ़िया आलीशान सा रास्ता है अपने घर को जाने के लिए, यहाँ से पैदल वाला रास्ता है। और इधर एक फ्लोर बनेगा और इधर लग जाएंगे डोर। डोर तो लगा लिया, आजू बाजू तो कुछ है ही नहीं, विंडो लगाना पड़ेगा चारों तरफ से। तो चारों तरफ से तो नहीं, मगर एक साइड से विंडो आई है, वो भी दो सौ सात डॉलर की। और इधर वॉल अगर देखोगे तो भाई साहब काफी ज्यादा बढ़िया वॉल है। इधर भी हम ना एक विंडो लगा लेते हैं, ठीक है। और इधर एक साइड में वॉल खड़े कर लेंगे। चार सौ भाई दस हजार रुपए मेरे पास में, मतलब कितने सारे पैसे अभी हमारे खर्च हो गए। अभी अगर देखोगे तो हम हैं थर्ड लास्ट, मतलब बहुत ज्यादा कम पैसे, अभी बहुत सारी चीजें कर रहे हैं। और यहाँ पर तो हर एक चीज कितनी ज्यादा महंगी है। ओ भाई सात सौ डॉलर की विंडो, मतलब मैंने और काफी ज्यादा देर इंतजार करना चाहिए था, मतलब एक दो लाख डॉलर मैंने जमा करना चाहिए था, उसके बाद में अपग्रेड करते तो ज्यादा मजा आता। मगर खैर अभी यहाँ पर ना जो चीजें लग रही है भाई, हर एक चीज कितनी ज्यादा महंगी है। अब अपनी जो इनकम हो गई है वो है बाईस डॉलर की, अब पच्चीस डॉलर की हो गई भाई। और यहाँ पर हमने अंदर क्या बना लिया, इधर एक रूम बना लिया। अब तो हमारे पास में ऑलमोस्ट पैसे खत्म हो चुके हैं, सिर्फ सत्रह सौ रुपए पड़े हुए हैं। सत्रह सौ में हम क्या करेंगे, तो तीन हजार की पेंटिंग तो कर नहीं सकते, तो यहाँ पर ना पंद्रह सौ का काउंटर लगा लेते हैं और नौ सौ का कैबिनेट लगाने के लिए अपने को और पैसे की जरूरत है। पार्किंग स्पॉट आ रहा है पच्चीस हजार का, तो यहाँ से जा करना पोस्ट बॉक्स से अगर देखेंगे तो भाई चार हजार रुपए यहाँ पर मैंने जमा कर लिया। और पैसे देख रहे हो कितनी ज्यादा स्पीड से आ रहे हैं। चलो चार हजार में अच्छा खासा हम अपग्रेड कर लेंगे, मगर अच्छा खासा तो नहीं, शायद से कोई एक ही चीज अपग्रेड होगी। और यहाँ से ये वाला डोर है ना, ये एक काम करता हूँ मैं पहले पार्किंग की जो जगह है ना वो पहले पूरी तरीके से कंप्लीट कर लेता हूँ, उसके बाद में हम आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले एक कैबिनेट लगा लेता हूँ जो कि नौ सौ सात डॉलर का है। इसके बाद में यहाँ पर पेंटिंग लगा लेते हैं। भाई तीन हजार की ये सड़ी हुई पेंटिंग, मतलब किसी ने ना बस ब्रश लेकर यूं यूं घुमा दिया है और कुछ नहीं है। और इधर ढाई हजार में तो कुछ आएगा नहीं, मगर यहाँ पर बारह सौ की वॉल आ रही है, दिक्कत नहीं है, अपग्रेड कर लेंगे हम उसे। और अभी अगर देखोगे तो mega mansion अपना सिर्फ चार परसेंट हुआ है। बीच हाउस तो अभी पूछो ही मत, यही अपन ने इतना मतलब पंद्रह बीस हजार डॉलर अभी खर्चा कर दिया और सिर्फ चार परसेंट अपग्रेड हुआ है। तो सोचो बिग मैंशन को अपग्रेड करने के लिए कितना ज्यादा अभी टाइम लगने वाला है। उतनी देर में यहाँ पर तीन हजार और हो गए ना जमा, चलो बहुत अच्छी बात है। सिर्फ चार परसेंट अभी अपने अपग्रेड किया भाई, कितना ज्यादा टाइम लगने वाला है अभी। और यहाँ पर चलो दो तीन चीज कर लिया, अब ऊपर ना अपने को सीलिंग लगाना पड़ेगा। और हर सेकंड की इनकम हो चुकी है तीस डॉलर की। तो एक काम करता हूँ, थोड़ा सा इंतजार करता हूँ, यहाँ से पैसे जमा करता हूँ, उसके बाद में जाएंगे और चार पांच चीज ना एक साथ अपग्रेड करेंगे।
A few moments later.
चलो तो पैसे जमा करने तक ना भाई पूरी रात हो गई और सिर्फ और सिर्फ हमने चौदह हजार रुपए जमा किए हैं, क्योंकि पैसे अभी काफी कम आ रहे हैं, मतलब उतनी ज्यादा स्पीड से नहीं आ रहे। और your wall पर इनकम इंक्रीज हुई ऐसा कुछ तो लिख के आया, मगर पढ़ने तक मिस हो गया। खैर यहाँ पर ना पूरा अपग्रेड कर लेते हैं फटाफट से। ये वाली चीजें ना थोड़ी सी सस्ती आ रही है। सीलिंग भाई कुछ ज्यादा महंगी, इनकम इनकम भाई अपनी इंक्रीज हो गई, थर्टी फाइव डॉलर हो चुकी है हर सेकंड की इनकम, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो अभी हुआ ये कि कुछ देर पहले जब मैं गराज का डोर ओपन कर रहा था तो पता नहीं किसी रीजन की वजह से रिकॉर्डिंग बंद हो गई। उसके बाद में मैंने थोड़ा बहुत अपग्रेड और किया हूँ और मैं सोचा कि जाकर ना मैं ज्यादा से ज्यादा पैसे जमा कर लूँ ताकि उसके बाद मैं एक साथ में अपग्रेड करूँ। और उतनी देर में रिकॉर्डिंग वाले बटन पर मेरी नजर पड़ी भाई, और मैंने देखा कि रिकॉर्डिंग स्टॉप थी। मतलब आज बहुत ज्यादा बड़ा नुकसान हो जाता, क्योंकि मैं एक बार रिकॉर्डिंग करने के लिए बैठता हूँ तो उसके बाद में कहीं पर भी नजर नहीं जाती। और बस पैसे जमा करने के लिए जैसे ही मैं थोड़ा सा इंतजार किया, मैंने रिकॉर्डिंग का बटन देखा तो भाई ऑफ था। बहुत ज्यादा बड़ा नुकसान हो जाता आज, टाइम का भी और वीडियो का भी। और ये कोई बंदा था जो अभी अपने घर में घुसने की कोशिश कर रहा था, मगर बेचारे की गाड़ी वहीं पर स्टक हो गई। खैर चलो अभी हमने थर्टी फोर थाउजेंड डॉलर कर लिए, तो फटाफट से अपग्रेड करते हैं। अभी जो मैंने अपग्रेड किया है वो बता देता हूँ। यहाँ पर ना मैंने सोलह सौ रुपए की कुछ ग्लास लगाया, उसके बाद में यहाँ पर एक बड़ा सा टेबल बनाया, उसके बाद में यहाँ पर एक सोफा, एक छोटा सा टेबल, इधर भी एक और सोफा लगा देते, लैंप लगा देते, कारपेट लगा देते, उसके बाद में यहाँ पर काउच लगा देंगे। भाई काफी ज्यादा बड़ा हो गया ये अब, कारपेट भी और सोफा भी। यहाँ पर हम बैठकर अब आराम कर सकते हैं, मगर इधर चाहिए अपने को एक फायर प्लेस। ओहो ये तो कुछ ज्यादा बढ़िया फायर प्लेस है। यहाँ पर भाई कुछ ज्यादा महंगी वॉल्स आ रही है ना, चलो लगा देते हैं। अब कुछ कर ही नहीं सकते भाई जब इतनी महंगी वॉल है। पैसे की स्पीड अगर देखोगे तो फिफ्टी सिक्स डॉलर हर सेकंड की अपनी इनकम हो चुकी है। लोगों ने तो भाई काफी ज्यादा बड़े बड़े घर बना रखे हैं। यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, डोर लगा देता हूँ, इधर भी एक डोर लगा दे, बाहर लगाएंगे हम कुछ बुशेस। ओहो और यहाँ पर कुछ अपग्रेड करने के लिए अभी फिलहाल में दुनिया शायद अंदर का हम अपग्रेड कर लेंगे, उसके बाद में होगा। और इधर एक स्लाइडिंग डोर है, इसके पीछे भी मतलब कितनी बड़ी जगह है, कितना ज्यादा अभी अपने को अपग्रेड करना बचा हुआ है भाई। और अब पैसे ऑलमोस्ट अपने पास में खत्म हो चुके हैं। यहाँ पर अब कौन सा डोर आएगा, तो इधर साइड में भी भाई, इधर से भी एक डोर, इधर से भी एक डोर, पूरे घर में डोर ही डोर है। सिक्सटी वन डॉलर हर सेकंड की अपनी इनकम हो गई। वैसे नौ सौ में कुछ अपग्रेड करने के लिए है, नौ सौ में तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा मेरे को। इधर साइड भी अगर देखेंगे तो हर एक चीज काफी ज्यादा महंगी है। तो एक काम करता हूँ, जब तक मैं ना काफी ज्यादा पैसा जमा हो गया होगा तो जाकर एक बार चेक करते तो भाई बारह हजार रुपए ही जमा हुए हैं। मगर चलो पहले से तो काफी ज्यादा स्पीड से हमारे पास में ना पैसे जमा हो रहे हैं अभी। तो एक काम करेंगे, पहले यहाँ की लाइटें, यहाँ के वॉल्स वगैरह ये पूरा कंप्लीट कर देते हैं। गराज तो हमने पूरा डन कर दिया है। उसके बाद में यहाँ पर भी डोर वगैरह वो लगा के ना इधर भी वॉल वगैरह वो फिट कर देते हैं। और इसको अगर देखोगे तो भाई ये पैसे खरीदने के लिए बोल रहा है, ना ना ना, हम गरीब आदमी है भाई, इतना पैसा नहीं है हमारे पास में, खरीदेंगे कुछ देर के बाद, तो टेंशन मत ले, मेन अकाउंट बनाने दे बस। तो यहाँ पर बस दस हजार रुपए होने में। और यस, ये हो गए दस हजार। दस हजार में हम तीन दीवारें और खड़ी कर सकते हैं। तो पहले एक काम करता हूँ मैं, ये जो काउंटर है ना, ये पहले काउंटर लगा दो। पता नहीं काउंटर क्या काम है यार, मेरे को ऐसा लगा पैसे ऐसे दे देगा ये, बार बार बाहर से जाकर हम वो पैसे उठाकर लेके आना पड़ रहा है। चलो यहाँ की तो एक वॉल फ्रेम आ गई, बस विंडो अठारह सौ रुपए की बिठानी है और यहाँ पर ना एक वॉल लगा देता हूँ। ओहो, सिक्सटी नाइन डॉलर्स हर सेकंड की अपनी इनकम हो गई भाई। तो एक काम करता हूँ, यहाँ पर एक छोटा सा काउंटर लगा देता हूँ। भाई ये काउंटर था क्या था इतना ज्यादा बड़ा, जो भी है बढ़िया लग रहा है। पहले ना यहाँ पर कांच लगाऊंगा ताकि ये वाले एरिया को मैं पैक कर सकूं। उसके बाद में यहाँ पर काउच लगाएंगे, इधर भी एक और काउच आ जाएगा, इधर से मैं एक और डोर बिठा लेता हूँ। मतलब हमारे घर में सिर्फ और सिर्फ डोर ही डोर रहेंगे। उसके बाद में एक चेयर बिठाऊं या फिर सीलिंग बनाता हूँ। इधर पहले सीलिंग लगाएंगे, उसके बाद बाकी के अपग्रेड करेंगे। अब लग रहा है ना काफी ज्यादा बढ़िया घर हमारा। तो नौ सौ का काउच आ रहा है तो वो लगा देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। और बारह सौ में ऊपर जाने के लिए स्टेयर केस आ रही है, तो ये बारह सौ की स्टेयर केस लगा देते हैं। ओहो, ऊपर का फ्लोर भाई चौदह सौ, मगर पहले नीचे का कंप्लीट करेंगे, उसके बाद में सेकंड फ्लोर पर जाएंगे। और इधर क्या दरवाजा नहीं है अंदर आने जाने के लिए, क्या यहाँ से सीधा डायरेक्ट ओपन रखा हुआ है? फिर जब इधर का एरिया ओपन है तो यहाँ पर दरवाजा क्यों लगाया है? मतलब कोई कोई सेंस है इस बात का? है कोई सेंस है? फिर पूरा ही ओपन रखता तो वो ज्यादा सही था। चलो यहाँ का हमने लगा दिया। ओ अब थोड़ा सा समझ में आ रहा है, यस अब समझ में आया मेरे कि वो क्यों था। इधर एक रूम बन गया भाई, जिसमें वॉशरूम वगैरह वो बना हुआ है। तो बस वॉशरूम में ना मिरर की कमी है तो वो भी लगा देते हैं। चलो ये वॉशरूम का काम कंप्लीट, बाथरूम साइड का और गराज का पूरी तरीके से काम कंप्लीट हो चुका है। अभी इधर कुछ भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, एक साइड का सेक्शन हमने पूरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट कर दिया है। बस इधर ना लाइटें वगैरह वो लगा देते हैं, कारपेट बिछा देते हैं, एकदम बढ़िया वाला वॉल खड़े कर देते हैं। यहाँ पर एक छोटा सा डोर लगा देते हैं। इधर एक विंडो तो नहीं आएगी, कोई बात नहीं, छोटी सी चेयर तो आ ही जाएगी। यहाँ पर कहाँ घुस रहा है भाई, मैंने दरवाजा लॉक कर दिया, अंदर आने की जरूरत ही नहीं है, निकल ले चुपचाप यहाँ से। चलो खामा खा अपने घर में रेड करने आ रहे हैं। खुद के पास इतनी बढ़िया कार है मगर तो भी दूसरों के घर में, भाई उसका घर तो कुछ ज्यादा बड़ा है, देख रहे हो। पहले हम थोड़े से अपने घर को बना लेते एक दो फ्लोर का, उसके बाद में फिर दूसरों के घर में घुस कर झांकेंगे कि उन्होंने क्या बनाया है। तो इधर ये लास्ट वाली चेयर है, बस इसको इधर बिठा देते हैं। इधर भी साइड्स में विंडो लगा देते हैं, इधर स्टेयर लगा देते हैं। ओके, उसके बाद में यहाँ पर भी फ्लोर है। ओ बीम बैग आएगा भाई यहाँ पर छह हजार रुपए का, अमेज़न पे छह सौ रुपए का मिलता है, ये छह हजार ले रहा है। खैर यहाँ पर भी काउच बना है, मतलब ऐसा लग रहा है मेरे को होटल में आ गए हम। यहाँ की विंडो बच गई थी ना, इधर की विंडो लगा लेते। चलो नाइन्टी फाइव डॉलर हर सेकंड की अपनी इनकम हो गई भाई। तो ये लगा दिया यहाँ पर एक छोटा सा काउच, उसके बाद में यहाँ पर भी एक टेबल आ गया। इधर साइड में भी कारपेट बिछा लेते हैं, इधर एक छोटा सा लैंप लगा लेते हैं। और कुछ है इस साइड के सेक्शन में, बस बाहर का आउटर बचा हुआ है, अंदर का तो हमने कंप्लीट कर दिया। इधर साइड में थोड़ा सा अंधेरा है ना, इधर लाइट और वॉल लगा देता हूँ। और भाई साहब काफी ज्यादा बढ़िया लग रहा है, मतलब एफ से टर्न ऑफ, एफ से टर्न ऑन। तो यहाँ पर भी काउच और वॉल दोनों लगा देते हैं, हो गया।
इधर का कंप्लीट, इधर भी काउच और इधर भी एक छोटी सी वॉल आ गई। पर ये पतली गली क्या काम में आएगी है, यहाँ पर शायद से कुछ और बढ़िया वाली चीज आनी चाहिए। इधर भी एक काउच आ गया, हो गया इधर का कंप्लीट। भाई फायर प्लेस हर जगह, मतलब एक ऐसा लग रहा है हम बर्फीले इलाके में रहते हैं, हर जगह पूरे घर में आग ही आग, हाथ सेकते बैठे रहो बस। ये लगा दिया इधर भी फायर प्लेस। उसके बाद में इधर छोटे से लैंप लगाकर यहाँ पर भी कारपेट बिछा लेते, हो गया इधर साइड का। मतलब इस साइड का अंदर का ना पूरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका है, सिर्फ बाहर गराज में ना पार्किंग स्लॉट बचा हुआ है, बस उतना करना है। फिर उसके बाद में जाएंगे हम ऊपर का फ्लोर अपग्रेड करने के लिए। साढ़े चार में ना बीम बैग आ रहा है इधर, वो बिठा लेता हूँ। ओ यहाँ पर थोड़ा सा बैठ जाता हूँ, बैठ नहीं मैं तो सीधा लेट ही गया। खैर काम करना है काफी ज्यादा। तो यहाँ पर दूसरा वाला बीम बैग आ गया। उसके बाद में यहाँ पर एक छोटा सा फायर प्लेस, इधर एक और फ्लोर बना देते हैं। और यहाँ पर क्या भाई साहब ये और एक्सटेंड होता जा रहा है। यहाँ पर बना लिया हमने एक छोटा सा स्विमिंग, स्विमिंग पूल नहीं है, पानी नहीं है इसके अंदर, ये स्विमिंग पूल नहीं है, बस डिजाइन लग रहा है मेरे को। और फायर प्लेस कुछ ज्यादा बढ़िया नहीं है, मगर ये वाला डोर ना थोड़ा सा अजीब बना है। मतलब यहाँ से अगर देखोगे तो बीम बैग वाला बंदा उड़ कर जाएगा सीधा दूसरी जगह इतनी स्पीड से, मतलब दोनों जगह के दरवाजे लगेंगे उसको, वो वाले बैग को उठाकर ना दूसरी साइड रखने पड़ेगा। और पार्किंग स्पॉट है पच्चीस हजार का, इसे ना हम कुछ टाइम के बाद में अपग्रेड करेंगे। तो ये लगा दिया साढ़े तीन हजार की यहाँ पर सीलिंग, इधर भी छोटी सी वॉल, इधर छोटी सी लाइट है। ओहो अब लग रहा है ये एकदम बढ़िया, मतलब ऊपर छत है तो इधर फायर प्लेस भाई खुले एरिया में अच्छा लगेगा ना आउट बाहर वाला, क्योंकि घर के अंदर ऑलरेडी दो फायर, मतलब हर जगह फायर प्लेस ही है। खैर दिक्कत नहीं है, चलो फ्लोर बनाते जाते हैं हम। यहाँ पर स्टेयर केस, ये स्टेयर केस कहाँ जा रहा है? ओ हो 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 हो, ये स्टेयर केस कनेक्ट करेगा इधर पीछे वाली जगह पर। मतलब ऊपर भी अभी कितनी सारी चीजें अपग्रेड करना अपने को बाकी है भाई। चौदह सौ रुपए का एक फ्लोर आ रहा है ना, ले लेता हूँ यहाँ पर भाई, सिर्फ बीस तीस डॉलर कम है। और घर को बनाते बनाते ना मतलब रात हो गई भाई, कितनी रातें बीत चुकी है अभी तक। मतलब घर बनाना मामूली बात नहीं है, बहुत ज्यादा मेहनत का काम है। अभी तो ये एक ही घर है जो 50% भी अभी कंप्लीट नहीं हुआ, मतलब सिर्फ 21% ही काम हुआ है, ये 100% होगा। फिर उसके बाद में बीच हाउस लेके चलूं तो बीच हाउस शायद से हम ये वाले घर को कंप्लीट करने के बाद में जा सकते हैं। चलो दिक्कत नहीं है भाई, इंतजार कर लेंगे थोड़ा सा। बहुत ज्यादा पैसे लग रहे हैं घर के अंदर, अभी तक हमने ना पांच से छह लाख रुपए घर में खर्च कर दिए। और यहाँ पर अबे भाई बेसमेंट भी है, अभी देख रहे हो यहाँ पर अभी बेसमेंट भी है। यहाँ पर बेसमेंट में जाने के लिए रास्ता, ओ हो कुछ ज्यादा, मतलब यहाँ पर ना मैं वॉल्ट है इधर तो बना हुआ, और इसकी अगर दीवार है तो देखोगे कुछ ये कुछ ज्यादा महंगा है भाई, मतलब दो ढाई लाख रुपए का डोर वगैरह वो सारी की सारी चीजें यहाँ पर कुछ ज्यादा एक्सट्रीम लेवल का महंगा है। मतलब यहाँ पर ही हम अपनी जमा कुंजी रखेंगे, इसीलिए हर एक चीज इतनी महंगी है। ये तो एंड में अपग्रेड होगा। अंडरग्राउंड में ये हम पूल टेबल वगैरह वो सारा का सारा बना लेंगे। और जब यहाँ से इतना प्यारा व्यू है भाई, और क्या मैं नीचे गिर गया? यस नीचे गिर गया। यहाँ से इतना ज्यादा प्यारा व्यू है, इधर विंडो की जगह भाई वॉल बना दिया। खैर होगा कुछ प्लान। और एक सौ बाईस डॉलर हर महीने की इनकम घर में ही हमारे बॉलिंग बनी हुई है। इधर लाइट लगा दो पहले, अब थोड़ा सा उजाला लग रहा है अपने घर में, मतलब हेलो ये तो पूरा मॉल हो गया है हमारा घर। यहाँ पर ना एक और सीलिंग लगा देता हूँ जहाँ पर हम स्कोर वगैरह वो देख सकते हैं। और एक काम करता हूँ, ये ना अपग्रेड करके यहाँ पर हम बॉलिंग करके चेक करेंगे कि मशीन बराबर से काम कर रही है या नहीं। तो यहाँ पर तीन हजार खर्च करके एक प्लेटफॉर्म बना लिया, उसके बाद में बॉल की रैक बना ली। ओह, भाई ये बना तो लिया, खेलते कैसा है? ये गोटी तो मैं उठा ही नहीं पा रहा हूँ। हेलो अबे बॉलिंग स्टेचू यहाँ पर आएगा ना, सारी चीजें सही है, खेलने के लिए भी तो दे भाई, खेलने के लिए इतना पैसा खर्चा किया, खेल नहीं सकता मैं। एक काम करूंगा, मैं ही बॉल बंद करना, जाकर उसके पास लुढ़क जाऊंगा। ये गोल। तो अब नीचे का फ्लोर हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुका है, बेसमेंट छोड़कर अब बचा है ऊपर वाला फ्लोर। तो चलते हैं ऊपर साइड में और जाकर चेक करते कि चौदह सौ रुपए में कौन सा फ्लोर आ गया। यहाँ पर वॉल आ गई कुछ, यहाँ पर डाइनिंग टेबल, ये नॉर्मल वाला टेबल, उसके बाद में यहाँ पर एक छोटी सी सीलिंग, यहाँ पर कारपेट, छोटी सी चेयर, उसके बाद में यहाँ पर एक साइड में एक और चेयर, ये दूसरी वाली चेयर, तीसरी चेयर, चौथी चेयर, और शायद से अब पैसे खत्म हो चुके हैं, नहीं सात हजार रुपए बचे हुए हैं। मतलब डाइनिंग टेबल पर चेयर ही चेयर है भाई। तो पहले ना इधर एक लाइट लगाता हूँ ताकि उजाला हो भाई, अंधेरा बिल्कुल पसंद नहीं।
Two hours later.
तो ज्यादा नहीं, करीब करीब एक से डेढ़ घंटा वेट करने के बाद हमने टोटल ग्यारह लाख रुपए जमा कर लिए, जो कि काफी ज्यादा अमाउंट है इस बड़े से मेंशन को अपग्रेड करने के लिए। और छब्बीस हजार सत्ताईस हजार यहाँ पर और जमा हो गए। तो फटाफट से चलते हैं और जा करना हर एक चीज को फुल्ली अपग्रेड करते हैं। और उससे पहले ना यहाँ पर एक काम करता हूँ, पार्किंग स्पॉट ना मैं एक परचेस कर लेता हूँ पच्चीस हजार का ये, और एक लाख, भाई ये एक लाख कुछ ज्यादा है, चलो एक लाख में ये भी परचेस कर लेते हैं, दिक्कत नहीं है, बहुत पैसा है अपने पास में। और भाई साहब हमारी हर सेकंड की इनकम हो चुकी है वन फोर्टी फाइव डॉलर, जो कि काफी ज्यादा बड़ा अमाउंट है। अब चलते हैं फटाफट से ऊपर के फ्लोर पे, नीचे का तो हमने पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया है। अब ऊपर जाकर चेक करते हैं एक बार के ऊपर क्या क्या चीजें। भाई ऊपर तो बहुत सारी चीजें अभी अपने को अपग्रेड करना बाकी है। तो शुरुआत करते हैं ये वाले रूम से। यहाँ पर कुछ चेयर और काउच वगैरह वो बचे हुए थे, उसे फुल्ली अपग्रेड करेंगे, उसके बाद में ही हम दूसरे रूम में जाएंगे। भाई पैसे तो कुछ ज्यादा स्पीड से खत्म हो रहे हैं, मतलब नौ लाख रुपए मेरे पास अभी बचे हुए हैं सिर्फ और सिर्फ। इतने में शायद से हो जाना चाहिए, मेरे को ऐसा लगता है हो जाएगा। और यहाँ पर तो भाई साहब वाटरफॉल है, मतलब स्विमिंग पूल भी है एक अटैच, स्विमिंग भी कर लो उसके अंदर, बाकी सारी चीजें कर लो। वन फिफ्टी नाइन डॉलर्स हर सेकंड की इनकम हो चुकी है। फ्रंट का इधर साइड का तो हमने पूरा कंप्लीट कर लिया। यहाँ पर ना हम आराम से बैठ सकते हैं, मतलब बैठ क्या हम पूरा लेट सकते हैं यहाँ पर, मगर धूप कुछ ज्यादा है, अभी लेटना नहीं है, अभी हमें काम पर फोकस करना है। दरवाजा कौन सा है वैसे अंदर आने का? ओके ये वाला स्लाइडिंग डोर है। उसके बाद यहाँ पर भी एक विंडो लगा देते हैं इस साइड में, इधर भी एक वॉल और इधर एक छोटा सा लैंप, इधर एक टेबल। यहाँ से कॉर्नर से थोड़ी सी जगह है आने जाने के लिए। उसके बाद में आप अपग्रेड करना स्टार्ट करते हैं यहाँ का। भाई नौ लाख रुपए अभी भी हमारे पास में है, जिसके अंदर बहुत सारी चीजें हम अपग्रेड कर सकते हैं। ओके डोर वगैरह वो बहुत सारा हमने अपग्रेड कर लिया। यहाँ पर लाइटें लगा देते हैं, लैंप लगा देते हैं। उसके बाद में बीन बैग भाई यहाँ पर भी लगाना। और ये तो मेरे को ऐसा लग रहा है ना, ये है।
मूवी थिएटर, जहां पर हम बैठकर पिक्चर्स देख सकते हैं। मतलब यहाँ पर roblox की एक मूवी चल रही है, शायद से रॉबरी वगैरह होगी। 177 डॉलर हर सेकंड की इनकम हो गई। अभी पिक्चर वगैरह नहीं देखना, जब पूरा घर का काम कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद में हम बैठकर आराम से पिक्चर देखेंगे। और इधर भी एक वाटरफॉल है भाई। ये मेंशन तो कुछ ज्यादा खूबसूरत और कुछ ज्यादा बड़ा है। साढ़े आठ लाख रुपए अभी भी हमारे पास में है पड़े हुए। इधर सीलिंग लगा दिया, वॉल लगा दिया, लाइटें लगा दी। उसके बाद में आप दूसरी वाली गैलरी का काम स्टार्ट करते हैं। मतलब यहाँ पर काउच लगा दिया, रेस्ट रूम, रेस्ट फ्लोर पता नहीं ये कुछ तो था जो भी है इधर लगा देते। पहले आउटर कंप्लीट करेंगे फिर इंडोर के उसमें जाएंगे। और यहाँ पर भी सीलिंग, काउच, वॉल, भाई बहुत सारी चीज हमने अपग्रेड कर ली। करीब करीब 200 डॉलर की हमारी अब हर सेकंड की इनकम होने वाली है, जिसमें तो हम और काफी ज्यादा स्पीड से ना पैसे जमा कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर एक वॉल लगा लेता हूँ। यहाँ पर किचन टेबल, ओके किचन यहाँ पर है, डाइनिंग रूम सामने है। मतलब यहाँ से वहां जाने के लिए शायद यहाँ से क्या जंप लगा के जाएंगे। खैर छोड़ो जो भी हो, हर जगह अपने घर में अगर देखोगे ना तो सिर्फ और सिर्फ भाई dining table, fire place, painting, ये सारी की सारी चीजें घर में भर भर के लगी हुई है। फ्रिज भी लगा देते हैं यहाँ पर। मतलब ये ऐसे समझ लो ये है हमारा किचन, समझ लो क्या ये, ये हमारा किचन। और ये किचन टेबल, मतलब इस पूरे घर में ना हम अकेले रहते हैं। अगर तुम लोग ने ना सब्सक्राइब नहीं किया और लाइक नहीं किया ना तो फटाफट से लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं ये वाला घर ना गिव अवे कर दूंगा। और जिसने लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, भाई उसको नहीं दूंगा मैं। जो सब्सक्राइबर है, जो रेगुलर वीडियोस देखते हैं, जो लाइक करते हैं, सिर्फ उन्हीं को मैं घर गिव अवे करूंगा। तो फटाफट से भाई लाइक कर दो। और उसके बाद में आप स्टार्ट करते हैं यहाँ बैक साइड का काम। इधर साइड में क्या एक बार जाके चेक करेंगे, ये वाली तो एरिया ओपन है पूरा। एक काम करते हैं 6000 का यहाँ पर वॉल लगा देते हैं, शेल्फ्स लगा लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर फ्रिज लगाकर, यहाँ पर काउंटर लगाकर, इधर साइड विंडो लगा लेंगे। ओहो इधर भी वॉल लगा करना। ये वाला पूरा कंप्लीट हो चुका। बारह हजार की यहाँ पर लाइटें लगा दी। मतलब देख रहे हो घर में सिर्फ एक रूम में बारह हजार रुपए की लाइटें, इतने बड़े बड़े रूम बनाए हमने कपड़े रखने के लिए। कपड़े तो हमारे पास एक ही है, छोड़ो। ये वाले रूम में क्या है जाकर चेक करते हैं। ये वाले रूम में भाई साहब ये तो छोटा सा रूम है, यहाँ पर हमने वॉल वगैरह वो बना दिया। इधर सिंक लगा देते, ये है अपना ऊपर का बाथरूम। यहाँ पर ना हाथ धो लेते हैं हम अपने, हाथ काफी ज्यादा गंदे हो गए, चलो हाथ धो लिया। टॉयलेट लगा लेते हैं, यहाँ पर लाइटें लगा देते हैं। इधर बाथरूम का काम कंप्लीट। उसके बाद में यहाँ पर चेक करना है कि अभी और कौन सी चीज बची हुई। भाई यहाँ पर हॉलवे बचा हुआ है जो काफी ज्यादा महंगा था। उसके बाद में भाई अभी बैक साइड में भी कितनी सारी चीजें बची हुई है जिसे हमें अभी अपग्रेड करना है। और पैसे अगर देखोगे तो ऑलमोस्ट पैसे खत्म ही हो गए अपने, मतलब चार साढ़े चार लाख रुपए बचे ग्यारह लाख रुपए में से। मैंने पार्किंग स्लॉट वो बाद में अपग्रेड करता तो वो ज्यादा सही था भाई। खैर छोड़ो, अब अपग्रेड कर ही लिया तो फिर काय की दिक्कत। यहाँ पर भी सीलिंग लगा देते, ऊपर का काम कंप्लीट। बस तेरह हजार पांच की लाइट लगाना है यहाँ पर। ओहो इतना ज्यादा बड़ा घर है क्या, मैं खुद कंफ्यूज हो रहा हूँ कि कौन से रूम से आना है कौन से रूम से जाना है। मतलब होटल लग रही है, सच बताओ तो ये एक होटल लग रही है। ये होगा शायद से हमारा एक मास्टर बेडरूम। अंदर तो अभी फिलहाल में कुछ नहीं है। तो यहाँ पर भी लगा देते हैं डोर्स, इधर वॉल, और ये वाला रूम भी कंप्लीट हो चुका है। उसके अंदर और काफी सारी चीजें। पहले ना मैं एक काम करता हूँ, पहले मैं ना चारों तरफ की दीवारें खड़ी कर देता हूँ, फिर उसके बाद में हम रूम का डेकोरेशन करेंगे। और ये शायद से हमारा पर्सनल रूम है।
जो कि काफी ज्यादा बढ़िया है भाई। इधर चेयर लगा देंगे, इधर भी हम ना टीवी चालू कर देते हैं। ओके मूवी पता नहीं पॉज है वो। रूम तो हमारा कुछ ज्यादा खूबसूरत है, मगर ये तो है हमारा एक रूम, बाजू वाला रूम अभी बचा हुआ है जिसे हमने अपग्रेड किया नहीं। यहाँ पर भी बेड लगा लेते, मतलब तीस हजार सब्सक्राइबर है हमारे इस चैनल पे। हम पूरे तीस के तीस ना एक साथ यहाँ पर आराम से रह सकते हैं, मतलब पूरे तीस हजार सब्सक्राइबर, इतना ज्यादा बड़ा घर है ये हमारा। और यहाँ से कहा जाए इधर से भी एक वॉल बना लेते। चलो ये वाला रूम बचा हुआ था ना, ये शायद से हमारे मास्टर बेडरूम का टॉयलेट वगैरह वो है, नहीं टॉयलेट नहीं है ये, यस ये वाला टॉयलेट है। अंदर हम ना भाई पैसे खत्म हो गए, और भाई साहब पैसे पूरे ही खत्म हो गए, सात हजार रुपए बचे और हर सेकंड की अपनी इनकम हो चुकी है टू एट्टी थ्री डॉलर्स की। एक काम करता हूँ, वॉल के जितने पैसे इधर वॉल लगा देते, टू एट्टी फोर हो गया। यहाँ का भी टीवी चालू हमने रख दी, बेडरूम की भी टीवी चालू रख दी। ओहो देख रहे हो अंबानी बन गए हम। यहाँ पर एक कांच है या क्या है, पानी है, कांच के अंदर से बह रहा है। और क्या हमने इधर सीलिंग नहीं लगाया था? चलो लगा लेते हैं। अभी तो इतनी देर में ना कितने सारे पैसे जमा हो गए होंगे। और यहाँ पर पार्किंग स्पॉट पांच लाख का, नहीं नहीं दो पार्किंग स्पॉट काफी है, इतने महंगे महंगे पार्किंग स्पॉट नहीं लगा रहा हूँ मैं। और उतनी देर में यहाँ पर तो एक लाख एट्टी थ्री थाउजेंड जमा हो चुके हैं, जो कि कुछ ज्यादा बढ़िया अमाउंट है। इसमें भी बहुत सारी चीजें हम अपग्रेड कर सकते हैं। भाई साहब क्या लग रहा है हमारा खूबसूरत सा प्यारा सा आलीशान सा क्वीट महल एकदम। और चलो यहाँ पर लगा दी हमने सीलिंग। उसके बाद में यहाँ पर लाइटों की कमी है ना, चलो लाइटें लगा दी यहाँ पर। और कुछ बचा हुआ है तो इधर ना पूल चेयर्स है जो हमने लगाई नहीं, मगर पूल का है, मतलब इतने ऊपर पूल बनाया है भाई। ओ ये भाई साहब समझ गया मैं, ओहो ये इतना ज्यादा बड़ा स्विमिंग पूल है, देख रहे हो कितना ज्यादा, मतलब पहले मेरे को ऐसा लग रहा था कि नीचे कुछ है ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ओपन स्पेस है, मगर यहाँ पर अगर देखोगे तो कितना ज्यादा खूबसूरत सा हमने इतना गहरा इतना ज्यादा बड़ा पूल बनाया, पूरा खानदान स्विमिंग कर सकता है एक साथ। अब यहाँ पर बची है स्टेयरकेस, मतलब इसके ऊपर भी एक और फ्लोर है। भाई बहुत ज्यादा पैसे की जरूरत है मेरे को ये इसको फुल्ली अपग्रेड करने के लिए, मगर इसको कंप्लीट करते हैं पहले ये वाले फ्लोर का काम हम खत्म करेंगे, उसके बाद में जाएंगे आगे। एक एक रूम से काम स्टार्ट करेंगे, एक एक रूम का काम कंप्लीट करेंगे, उसके बाद में फिर आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। इधर भी वॉल लगा दी, पुट्टी कर रहे हैं हम, वॉल पुट्टी प्लास्टर मतलब। और चलो यहाँ पर ओ हमारे घर में हमारा खुद का प्राइवेट जिम है। डंबल की रैक भी लगा देते हैं यहाँ पर, बॉडी बनाएंगे फिर उसके बाद तगड़ी एकदम। डैन बिल्जेरियन हो गए हम roblox के, फिर पैसे खत्म हो गए। दिक्कत नहीं है, सीढ़ी का काम नहीं है भाई, हम सिर्फ जंप मार मार के आते हैं और जंप मार मार के जाते हैं। तीन सौ रुपए कमा रहे हैं हम हर सेकंड के भाई। तो अभी फिलहाल में तो ज्यादा जमा नहीं हुए, सत्तर हजार रुपए जमा हुए, इतने फिलहाल में लेके चलते हैं, जितना अपग्रेड होगा देखते हैं, क्योंकि अभी बहुत ज्यादा पैसे लगने वाले। ये तो एक ही घर है अभी अपना, दूसरा घर अभी तो कंस्ट्रक्शन होना बाकी है, काम स्टार्ट होना उसका बाकी है, उसमें कितना ज्यादा टाइम लगे। अबे इधर भी डंबल छूट गए थे क्या? चलो इधर भी डंबल लगा देते हैं। अबे जिम में कौन टीवी देखेगा, मैं तो फिर टीवी देखता रहे। और सीलिंग तो लगाई नहीं ना, सॉरी सॉरी, यहाँ पर लाइटों की कमी है, चलो लाइट लगा दिया। जिम का काम हो गया कंप्लीट, 305 डॉलर हर सेकंड की इनकम। और ये चेक करने का अभी अपग्रेड कितना हुआ भाई, 55% अपग्रेड हुआ है अभी, 45% अभी भी अपग्रेड होना बाकी है। कितना ज्यादा टाइम लगेगा पता नहीं, इतने ही पैसे जमा करने में ना कितनी देर लग गई। और ये होगी हमारी घर की थिएटर, गारंटी दे रहा हूँ ये थिएटर होगी अपनी। फिर पैसा खत्म हो गया यार। टोटल पैसे लगने कितने वाले वैसे, 17,000 स्क्रीन के, 39,000 सीलिंग के, 8,000 की चेयर। ओके, और क्या ये वाला भी रास्ता है आने जाने के लिए? नहीं, इधर प्रोजेक्टर वगैरह वो लगेगा शायद। चलो तो भाई 85,000 डॉलर यहाँ पर हमने जमा कर लिए और फिर 39,000 की हम लगा देते हैं सीलिंग, उसके बाद स्क्रीन और उसके बाद में चेयर। और भाई साहब ये तो कुछ ज्यादा बड़ी थिएटर हो गई अपने घर में। ओहो, पूरी की पूरी जगह बनी हुई है यहाँ पर ऊपर जाने के लिए, बैठने के लिए, आराम करने के लिए। 21,000 रुपए बचे, 21,000 में और क्या कर सकते हैं हम, एक बार वो चेक कर लेंगे। इधर का तो फुल्ली हो गया है अपग्रेड, बस बचा है अब बैक साइड या फिर ये रूम के अंदर कुछ चीजें बची हुई है। नहीं, इधर रूम के अंदर देखेगा तो भाई साहब इधर वॉल बनाना बची हुई है अभी भी। ये बाथरूम है शायद से हमारा। खैर चलो पैसे पूरे खत्म हो गए हैं, थोड़ा इंतजार करेंगे, पैसे जमा करेंगे, उसके बाद में एक झटके में पूरे के पूरे हमारे MEGA MANSION को हम अपग्रेड कर देंगे। मगर वो बाकी सारी चीजों को हम अगले एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। ये एपिसोड कैसा लगा मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, और नए आए हो चैनल पे एंजॉय किया तो please make sure to like and subscribe, क्योंकि इस चैनल के ऊपर ऐसी बढ़िया बढ़िया गेम प्लेज और ऐसी बढ़िया बढ़िया सीरीज आते रहती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। अभी तो और काफी ज्यादा बढ़िया बढ़िया roblox के वीडियोस आना इस चैनल के ऊपर अभी बाकी। अपडेट्स के लिए भाई Instagram पर फॉलो कर लो, और सर्वाइवल गेम, क्राफ्टिंग गेम, ये सारे गेम्स देखना चाहते हो तो दूसरे चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो वो भी जरूर चेकआउट करना। मैं उस पर भी बढ़िया बढ़िया कंटेंट अपलोड करता रहता हूँ। तो मिलता हूँ आप लोगों से अगले एपिसोड में, जब तक के लिए take care, bye bye, see you.